आप सभी का स्वागत है आज हम बनाएंगे नमकीन तो मैंने एक कप यह मक्की का आटा लिया है यह मक्की का आटा एक कप और बाइंडिंग के लिए हम इसमें एक कपी से बेशन लेंगे तो मैंने बेशन ले लिया दोनों को हम मिक्स करके चान दें चानना तो बहुत जरूरी है क्योंकि यह हलका हो जाता हूँ इसमें जो भी कुछ हो ऐसे चान के तुसर रखते हैं लेकिन फिर भी लेगे मैंने इसको चान दिया है अब इसमें हम डालें सबसे पहले नमक क्योंब मेरा मसाली वाला इनमक है और आपको प्लें डालना हो तो अप्लें डाल सकते हैं तो मैंने नमक डाल दिया है अब हम इसी करेंगे पूरे में दूटे में में क्योंकि वैंदे लूरी है इसकी रूरीë पड़ जाए कहीं तो हम इसको मिक्स कर देंगे कहीं कम यह कहीं कम ज्यादा हो जाए है लेजिए यह मिक्स हो किया है अब इसमें हम डालेंगे साब जीरा लाल मिर्ची तेखी वाली यह लाल मिर्ची और यह दन्या पाउडर खुस्मों के लिए हेंग यह मैंने हेंग डाल दिये आप मसाली अपने साफ से कम यह ज्यादा कर सकते इसमें हम डालेंगे तेल तेल इतना डालना है कि मुठी में नॉर्मल आ जाए पूरा यही करने है और नमक टिस्ट कर लें कम या ज्यादा नहों और यह नमकीर बना रहे हैं तो इसमें तो कम यह नमक बहुत जरूरी रहता है नहीं बाद में फिर ज्यादा हो जाए तो इसलिए नमक जरूर करना और आप प्रेन नमक की भी बना सकते हूं मेरे पास यह था तो मैंने इसे बना लिया आप परिशान नहों पिलकुल आप इसे प्रेन से ही बना सकते हैं देखिए अब इसे हम धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा पाने करके इसे डालके आटर लगा लेंगे इसको देखिए आए लग गया है ना जदर टाइट है और ना नरान थोड़ा सक तेल हाथ में लेखे इसे पांच मिनट के लिए रेट पेन रख देंगे हम यह रेष्ट हो करेगा उसी टाइम में हम कुछ और तैयार यह अपने कर लेंगे इसको हम रेट पर रख देंगे इस मसीन है मेरे शिव बनाने वाली नमकिन बनाने वाली इससे हम नूदल्स भी बना सकते हैं और शिव जो हमें बनाना हो बना सकते हैं तो मैंने इसमें तेल लगा दिया है क्योंकि ऐसा नहीं करते हैं तो इसमें बनाते हैं वेसा नाटा इसमें चिपक जाता है इसलिए हमने सांची में तेल लगा दिया है ताकि इसके साथ उपर ना और इसमें भी लगा दिया है कभी कभी फच जाता है यह मेरा बहुत पुराना है है मेरी दादि सास की जवाने का इसमें भी लगा दिया है अब हम चलते हैं हमने यह लिए मौपली की दाना है मुंपली के दान है इनको हम तेल में शेक लेंगे नमकील में डालने के लिए इसे बना रहे है ना उसमें लीजिए ये पांच मिनट हो चुके लेखिए बढ़िया बन किया है तो इसे हम थोड़ा ऐसे ही मल लें इसके हम बनाएंगे दो लोई देखिए ऐसा करेंगे क्योंकि उसमें बढ़ना है मसीन में तो लेजिए इसको हम ऐसे बढ़ देंगे ठीक है इतना खाली रखा है फिर हम आपको ये दोबारा इसको हम डग देंगे अब हम चलते हैं गैस के ओर देखिए मैंने गैस पर कड़ाई रख दे तेल भी डाल देया हुए ये ते गरम हो गया है इसमें हम डालेंगे मूंफली ची पुझदाने जैदा हाई कर लेंगे तो ये घुन्ने में अंदर से तो कच्चे दाएंगे पर ये जल्दी से बुन जाएंगे ये जल जाएंगे आप जो भी समने इसलिए मेडियम टुभाई फ्लीम पर ही करना है देखिए आबाज आने लगे मूंफली के दानों की ये तो बुन रहे हैं इनको हम ऐसे ही निकालेंगे गैस की फ्लेम को एक तम से शिलो करती है मैंने ताकि अच्छी से सिख जाएं इस तेल में और कच्चे न रहें नहीं तो फिर जब हम लोग खाएंगे ना नमकिन को तो कच्चा पन मूंफली का आएगा मूंबाद आब इस शिक चुके हैं इनको हम नकाल लेते हैं देखिए अब तो नई जमाने कही तरह की आने लगी है पहले ऐसे ही चलते हैं ती तो मेरे पास वही है देखिए अब यह पूरा न्युवत है इसलिए खुल गया है तभी तो मैंने आपको दिखाया देखिए आपको दिखाने के लिए मैंने यह सब किया था लेजी अब यह हो गया है और आपको हम दिखाएंगे देखिए अब हम चलते हैं कढ़ाई की ओग लेजी है यह बनने लगे हैं फोली इस्पेशल इन नम किया तो जितनी आपकी कढ़ाई में बने आपकी डाले बाकी बंद करते नहीं कहीं जैदा हो जाएंगे तो इसको हम ऐसे ही जब तक यह उपर नहीं आगी तक इसको हम चुआएंगे नहीं बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे जब उपर आजाएंगे नीचे सिक के सब इसको हम फिर टच करेंगे हम इसे शिखने देते हैं अब हम इसको पल्टेंगे अब इसे बारवा इसे हिला देंगे ताकि यह खुल जाए अब इस शिक चुक गई एक साइड से तो अभी मिक्स नहीं हो गई कि एक तार एक साथ हो जाए ऐसा नहीं हो गई यह वाला गला हो जाएगी विगडेगी नहीं इसलिए मैंने पहले इसको बिल्कुल भी टच नहीं किया है अब इसे हम देंगे आज मैंसे ही शिख लेते हैं अब इसको हम निकाल लेते हैं आपको पास से दिखा देंगे इसका बढ़िया कलर राया है और शिख भी चुकी है अच्छे से इसको आम आपको तोड़के भी दिखा देंगे देखे मैंने यह लिये तोड़के दिखा देखे बड़ी है आप एक बार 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 बनाएंगे देखे इसमें हलकासा ही शुराग देख रहा है अलकासा देखे देख रहा है आपको पस यही पहचान होते है कि हमारी नमकीन परफेक्ट है अब दूसरा बैस भी हम बना लेते दूसरा बैस अब इसी तरह है जैसे पहला बैसी काता है इसको ऐसे ही छोड़ देंगे उसी तुछसे हैं तरीके से सेखेंगे कोई अलग नहीं होगा देखे उपर आ रही है दीरे-दीरे ऐसे जब नीचे से सिक के यह उपर आ जाई था इसको हम टच करेंगे देखे यह मैंने पूरी सेख लिए देखे इसमें बिलकुल भी वायल नहीं है और यह महिनो महिनो चलने वाली इसली मैंने इसे थुड़ा जैदा सेखा है और खाने में इसे सौंदी-सौंदी खुस्प आईगी तो लीजी देखे आवाज आ रहे ही खन खनती बढ़िया हुए महिनो महिनो चलेगी आप इसे यह टाइट कंटीनर में भरके रख ले तो महिनो चलेगी अब इसको हम थोड़ा थोड़ा तोड़ा तोड़ लेते हैं ए अपने घर का ए पुराना तरीका नमकीन बना जो हमारी दादी नानी की जमाने का है इसमें कोई मिलावट नहीं है हमारी दादी नानी ऐसे ही बनाया करती थे और इसमें इनमकी नहीं मूनलेज और इसकी क्लिप मैं नहीं दिखा पाई मैंने यह के पूरी भी बनाई थी इसकी सियो बनाया थी उसकी पूरी ताकि बीच मे हलका सा यह बीच बीच में पापड़े से मुँमें आ जाए खाने हैं आपके फिर को फोर डालना हो तो आप इसमें डाल सकते हैं यह आवा जा रही है यह नमकिन बनके तैयार हो गए है यह महीनों चलेगी आपको मेरा वीडियो अच्छा लगो तो प्लीज लाइक जैदा से जैदा करें शेयर भी करें और नए हों तो सबसाई करने बैल आइकन जरू दबाएं आप ऐसी नमकिन जब एक बर बनाएंगी ना मक्की क्याटे कि मिक्स करके आपको अब इतर किसी ने नहीं बताई होगी तो आप ऐसे एक बार जरूर बना है देखिए ऐसे कितनी सॉफ्ट है तुरंती यह टूट जाती है क्रंचिनेस और सॉफ्टनेस दोनों यह चीज़ा है देखिए यह वी सॉफ्ट है ऐसा नहीं है देखिए आवाज भी कर रही है देखिए आपको मेरा वीडियो अच्छा लगाओ तो प्लीज लाइक करें शेयर करें आप ऐसे नमकिन बनाएंगी आपकी बच्चे बूर सभी क्रंची है पर सॉफ्ट है किसी को कोई प्रॉब्लम ने होगी फटा फट बनके तैयार हो गई है नमकिन आपकी रही कैसी बनाएं तो हम चलते हैं आपकी नमकिन बनाने के लिए महिनो महिनो चलने वाली